Welcome to my channel. इस वीडियो का टॉपिक है factorise each of the following. हम लोगों ने Factorise करना है। हमारे पास क्वेश्चन क्या है, sixty four m cube minus three forty three n cube. तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से सोल्यूशन स्टार्ट है, हम लिख लेते हैं यहाँ पर द एक्सप्रेशन। ये जो एक्सप्रेशन है ना हमारे पास, इसको हम किस तरह भी लिख सकते हैं। The expression sixty four m cube minus three forty three n square can be written as, can be written, can be written as, कैसे इसको हम लिख सकते हैं, सिक्सटी फोर एम क्यूब है तो अगर हम कहें कि ये फोर एम होल क्यूब के इक्वल है तो सही है। तो four into four into four क्या होता है, फोर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर सिक्सटी फोर होता है, और यहाँ पर एम के ऊपर क्यूब है तो हमने यहाँ पर क्या, क्या किया, फोर एम का होल क्यूब कर दिया। तो इसको ओपन करें तो ये इसके इक्वल होता है, इसलिए हमने इसको इस तरह लिख लिया। माइनस थ्री फोर्टी थ्री हमारे पास किसके इक्वल हो जाएगा, सेवन। अगर हम यहाँ पर लिखें कि हमारे पास सेवन जो है, सेवन एन का जो है क्यूब है, सॉरी यहाँ पर तो क्यूब है हमारे पास, ठीक है, बाय मिस्टेक मैंने थ्री नहीं लिखा हुआ, टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, इसको थ्री कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, क्यूब है ना। और यहाँ पर भी अगर हम क्या कर लें, सेवन एन का होल क्यूब कर लें तो सही होगा, क्योंकि हमारे पास देखें क्या है कि हमारे पास यहाँ पर क्यूब सेवन एन का होल क्यूब किसके इक्वल है, three forty three n cube के। सॉरी ठीक है, मुझे पता नहीं चला, मैंने रॉन्ग लिखा हुआ था तो मैंने इसको करेक्ट कर लिया जी। सेवन इंटू सेवन क्या होता है, forty nine, forty nine into seven क्या होता है हमारे पास, थ्री फोर्टी थ्री। तो three forty three n cube है तो हम सेवन एन का होल क्यूब कर सकते हैं ना। तो इस एक्सप्रेशन को हम इस तरह लिख सकते हैं, तो यस लिख सकते हैं। फिर उसके बाद हम क्या कहेंगे कि हम इसको लिख लेते हैं, sixty four m cube minus three forty three n cube इस किसके इक्वल है, इसके फोर एम का होल क्यूब है हमारे पास, माइनस सेवन एन का होल क्यूब। और हम यहाँ पर लिखेंगे वी नो that के हम जानते हैं, वी नो that के हमारे पास जो आइडेंटिटी है x cube minus y cube वो किसके इक्वल होती है, x minus y into x square plus x y plus y square. यहाँ पर देखिए ये जब क्वेश्चन सॉल्व किया था तो यहाँ पर सेंटर में प्लस था, तो हमने क्या लगाया, प्लस ही लगाया। जो आइडेंटिटी यूज़ की वो भी हमने जो है क्यूब का फॉर्मूला जो यूज़ किया वो उसमें प्लस था, फिर हमने उसके अकॉर्डिंग ओपन कर लिया उसको। तो जब हमारे पास यहाँ पर माइनस है तो हमने ये माइनस वाली आइडेंटिटी को यूज़ करना है। तो जब यहाँ पे माइनस होगा तो आपके पास यहाँ पे माइनस आएगा, इन दोनों जगह प्लस आएगा। और जब यहाँ पर प्लस होता है तो यहाँ पर प्लस आता है, यहाँ माइनस आता है और यहाँ भी प्लस आता है। क्लियर हुआ? अच्छा, उसके बाद अब हमारे पास क्या आ जाएगा, हाँ अगेन ये लिख लेते हैं लाइन के 64 m cube minus thirty three forty three n cube है is equal four m cube minus seven n cube, ठीक है, यहाँ पर क्यूब आ गया। और अब हमारे पास क्या है, जब ये इसके इक्वल है तो हमारे पास ये क्या होगा, इसको भी हम इसके अकॉर्डिंग ओपन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखें फोर एम क्यूब है और यहाँ पर माइनस सेवन एन क्यूब है, तो हमारे पास यहाँ पर x cube minus y cube है। इसका क्या मतलब है, एक्स किसके इक्वल है, फोर एम के, ठीक है, और इधर भी क्यूब है तो इधर भी क्यूब है, माइनस का माइनस वाई किसके इक्वल है, सेवन एन के, और यहाँ पर क्यूब है तो यहाँ पर क्यूब है। तो सिंपल ये है कि एक्स फोर एम के इक्वल है और वाई किसके इक्वल है, सेवन एन के। इसका मतलब है जब ये इसके इक्वल है तो हम इसको भी ओपन इसके अकॉर्डिंग करेंगे, तो इसके अकॉर्डिंग कैसे ओपन करेंगे, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर हमने फोर एम पुट करना है, जहाँ वाई है वहाँ पर हमने सेवन एन पुट करना है। तो हमारे पास फॉर्मूले के अकॉर्डिंग एक्स माइनस वाई है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक्स हमारे पास फोर एम है तो फोर एम लिख लेते हैं यहाँ पर, माइनस का माइनस वाई हमारे पास यहाँ पर सेवन एन है तो सेवन एन लिख लेते हैं, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो एक्स हमारे पास फोर एम है, और यहाँ पर क्या है, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेते हैं, प्लस का प्लस एक्स हमारे पास फोर एम है तो यहाँ पर फोर एम लिख लेते हैं, इंटू वाई हमारे पास सेवन एन है तो यहाँ पर सेवन एन लिख लेते हैं, और प्लस का प्लस आ जाएगा, वाई हमारे पास क्या है सेवन एन की इक्वल तो सेवन एन आ जाएगा, और यहाँ पर स्क्वायर है तो स्क्वायर का स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं। यहाँ पर फोर एम माइनस सेवन जो एन है वो तो वैसे ही आ जाएगा, और यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा फोर, फोर के ऊपर भी स्क्वायर है और एम के ऊपर भी, क्योंकि फोर एम का होल स्क्वायर है तो ये कैसे ओपन होगा, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करें सिक्सटीन आ जाता है, और जब एम के ऊपर स्क्वायर अप्लाई होगा तो एम स्क्वायर आ जाएगा, प्लस फोर को सेवन से मल्टीप्लाई करें तो सेवन फोर का क्या होता है ट्वेंटी एट, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, एम को एन से मल्टीप्लाई करने से एम एन आ जाएगा, प्लस सेवन का स्क्वायर हमारे पास किसके इक्वल होता है फोर्टी नाइन, सेवन सेवन से फोर्टी नाइन होता है, और एन के ऊपर जब स्क्वायर अप्लाई होगा तो एन स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज होगी, तो यहाँ पर ये आंसर आ गया। समझ आया आपको? तो होप्स आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video, take care.